पॉलोबड एक्प्रस धिपिका पदुकोड गंगन रनावत इश्वर राय बच्चन ने कांस्विन फेस्टिवल में अपना जल्बा दिखाया अब सबको इंतजार है सोनम कपूर का जी हाँ सोनम कपूर के लुक का हर कोई बेसबरी से इंतजार कर रहा है बता दे कि 14 और 15 मई यानि कि सोनम को रेट कार्पिट पे आज और कल वॉक करना है बता दे कि सोनम कपूर को एरपोर्ट पर स्पोर्ट किया गया था और ऐसे में कयास लगा जा रहे हैं कि सोनम अपने पती आनन के साथ अपेरंस देंगी लेकिन सोनम अकेले कांस के लिए निकल चुकी है जी हाँ यहाँ अपने पती आनन से दूर सोनम अकेली नज़र आई तो ऐसे में लोग ये कयास लगा रहे थे कि सोनम अपने पती यानि कि आनन दा हुजा के साथ कांस फिल्म फेस्टिवल में नज़र आएंगे लेकिन सब सोनम को अकेले एरपोर्ट पर देखा गया तो इसलिए चीज साफ हो गई कि सोनम यहाँ पर अकेले ही अपेरिंस देने वाली है उनके पती साथ में यहाँ पर नहीं नज़र आएंगे इसके इलावा आपको बता दें कि सोनम के एरपोर्ट लुक की बात करें तो सोनम ने बीच कलर की पैंट और जाकेट पर नज़र आई थी जहां सोनम बिना मेकप दिखी जी हाँ अकसर ही सोनम जो अपने लुक से सब को चौका देती है पिछली दफ़ा सोनम एरपोर्ट पर अपने पती के साथ साड़ी पहन कर नज़र आई थी जहां उनके उस लुक को लोगों ने काफी मजाग बनाया जी हाँ सोनम अपने उस लुक को लेकर ट्रॉल भी हुई थी वहीं बात करें सोनम के इस लुक की तो यह लुक काफी सिंपल था यहां पर सोनम बिना मेकप दिखाई दी खेर अब देखना होगा कि सोनम के कांस लुक का सबको बेसमत्री से इंतजार है और साथी साथ आपको बता दें कि सोनम के लुक को जितने पिछले कांस में पसंद किया गया है यकीनन इस कांस में भी लोगों को इंका लुक पसंद आएगा साथी साथ आपको बता दें कि सोनम अब इसके बाद अपने फिल्म की शूटिंग में भी बिजी होने वाली है नेक्स नोई नियुस्रूम के रपर्ट नेक्स नोई नियुस्रूम के रपट सब्सक्राइब अन प्रेस्ट बेल इकन पर लेतेस्ट अपडेट